लोक आस्था के महापर्व Chhath Puja को लेकर बिहार में खूब उत्साह देखने को मिल रहा है। जगह जगह छठी मैया के गाने बज रहे हैं। कल नहा खाए के साथ इस व्रत की शुरुआत हुई और आज खरना का त्योहार जो है वो छठ व्रती मना रहे हैं। कल अस्तचलगामी सूर्य को अर्घ दिया जाएगा और परसों उदयमान सूर्य को अर्घ देने के साथ ही Chhath Puja का समापन होगा। इस चार दिनों तक चलने वाले त्योहार का इंतजार पूरे बिहार को पूरे साल रहता है। जैसे ही Chhath Puja के दिन नजदीक आते हैं, बिहार में छठ के गाने बजने लगते हैं और छठ के गाने से आप ये कह लीजिए कि पूरा बिहार छठमय हो जाता है। लेकिन ऐसे में जब छठ महापर्व की शुरुआत हो चुकी है बिहार में और पूरे दुनिया में इसका विस्तार धीरे धीरे हो रहा है, ना सिर्फ बिहार बल्कि पूरे हिंदुस्तान के अलावे दुनिया के अलग अलग देशों में भी छठ व्रत मनाया जा रहा है। तो बिहार के एक ऐसे जिले की बात करेंगे जहां Mata Sita ने भी छठी मैया की पूजा की थी। खास तौर पर आप Chhath Puja की महत्व इस बात से समझ सकते हैं कि जब Lanka विजय करने के बाद प्रभु श्री राम Mata Sita और अपने भाई लक्ष्मण के साथ अयोध्या लौट रहे थे तो उस वक्त Munger पहुंचे थे भृगु ऋषि के आश्रम में और भृगु ऋषि ने Mata Sita को ये सलाह दी थी कि छठी मैया का वो व्रत करे और सूर्य उपासना के इस महापर्व को, Chhath Puja को Mata Sita ने भी बिहार के Munger में किया था। वहां पर जो है वो आज भी एक शिला पर Mata Sita, प्रभु श्री राम और लक्ष्मण के पदचिन्ह नजर आते हैं। और Chhath Puja को लेकर जब भी व्रत की बारी आती है तो छठ व्रतियों की भारी भीड़ आज भी उस मंदिर में नजर आती है जिसका नाम अब सीता चरण मंदिर रख दिया गया है। खास तौर पर सबसे बड़ी बात यह है कि इस मंदिर का उल्लेख है और इस Chhath Puja का उल्लेख है जो Mata Sita ने बिहार के Munger जिले में किया था, उसका उल्लेख वाल्मीकि और आनंद रामायण में भी है। देखिए आपके सामने जो तस्वीर इस वक्त हम दिखा रहे हैं, इस तस्वीर में आप देख सकते हैं लोक आस्था के इस महापर्व Chhath Puja की महत्वता को आप ये कह लीजिए कि साफ तौर पर ये तस्वीर दर्शाने वाली तस्वीर है। बिहार दुनिया का पहला ऐसा राज्य है जहां डूबते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है और आप देख सकते हैं यहां आज भी पदचिन्ह है जहां पर Mata Sita ने छठ किया था। खास तौर पर यह स्थान जो है सीताचरण जाफर नगर में है और अब सीताचरण के नाम से ही पूरे दुनिया में जाना जाता है। और यह मन, इस मंदिर का निर्माण 1974 में हुआ। वाल्मीकि रामायण के अनुसार जब भगवान राम वनवास के लिए निकले थे तब वे Mata Sita और लक्ष्मण के साथ Munger के भृगु ऋषि के इस आश्रम में आए थे और यहाँ से Mata Sita ने गंगा मां से वनवास काल में सकुशल बीत जाने की प्रार्थना की थी। और जब Mata Sita लौटी Lanka विजय कर जब प्रभु श्री राम के साथ, तब छठी मैया का व्रत सीता माता ने Munger में किया था और इसका जिक्र जो है 1926 में प्रकाशित हुए Munger गैजेटियर में भी है, जो जिसमें इस बात का उल्लेख किया गया है कि बांका के मंदार पर्वत पर भी छठी मैया का व्रत सीता माता ने किया था। तो इस बात से आप महत्वता लगा सकते हैं कि कितनी ज्यादा है chhath Puja की। सूर्य उपासना के इस महापर्व को पूरे बिहार के लोग बड़े ही धूमधाम के साथ करते हैं। चार दिनों तक ये व्रत चलता है और निर्जला उपवास रहकर छठ व्रती जो है वो छठी मैया को अस्तचलगामी सूर्य को अर्घ देते हैं और उदयमान सूर्य को अर्घ देने के साथ ही chhath Puja का समापन हो जाता है। फिलहाल आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।